बिना भूख के दो चार रोटी तो आप यूं ही खा जाएंगे। जब हरी मिर्च की ऐसी चटपटी सी सब्ज़ी बनाएंगे तो बस करना क्या है, मोटी वाली मिर्चों को दही में डालकर बनाना है एक ऐसी रेसिपी जिसे आपको पता नहीं है, यकीन नहीं करेंगे कि ये इतनी ज़्यादा लाजवाब बनती है। तो यहाँ पर मैंने जो मोटी वाली मिर्च आती है, ये सिर्फ बारिश के सीज़न में ही मिलती है, तो आप इससे इस रेसिपी को बना के स्टोर कर लें। धोने के बाद इसे अच्छे से काटना होता है तो आपको एक कैंची लेनी है और जितना हो सके आप इसके बीज अलग कर लें अगर आप करना चाहें, क्योंकि इसके बीज भी खाए जाते हैं, खाने में बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगते हैं फ्रेंड्स। तो दोस्तों मेरे चैनल पर आपका स्वागत है और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने चार मोटी वाली मिर्च को काट लिया है इस तरह से, आप किसी चाकू से भी इसे काट सकते हो। और अब लेना है दही, हमारी रेसिपी का मेन इंग्रेडिएंट। तो अब इस दही में हम थोड़े स्पाइसेस डालेंगे, जिसमें मैंने लिया है धनिया का पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, नमक और काश्मीरी लाल मिर्च जो तीखी नहीं होती है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो इस रेसिपी को बनाने के बाद आप तो भाई उंगलियां चाटने वाले हैं, क्योंकि ये जो रेसिपी है घर में कुछ भी बना हो आपको मतलब नहीं है, आपको इसको बना के फ्रिज में रख लेना है और जब भी घर में कुछ ऐसा बने जो आप नहीं खाते, स्पेशली टिंडा, लौकी या कुछ ऐसा बने जिसे आप बिल्कुल पसंद नहीं करते हो, तो आप इसे निकालें और पराठा, रोटी, राइस या दाल के साथ भी ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। सारे मसालों को दही में अच्छे से मिक्स कर लेना है दोस्तों और इसे अब कर देना है साइड। और यकीन मानिए इसे बनाने में सिर्फ पाँच मिनट लगते हैं। और इस रेसिपी को मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों के तेल में ही बनाया जाता है। सरसों के तेल में इसका स्वाद अच्छा आता है। आप अपनी पसंद का कोई भी तेल लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब इसमें जीरा, सौंफ, मेथी और थोड़ी सी हींग डालेंगे। अगर आप इसमें कलौंजी डालना चाहें तो कलौंजी भी डाल सकते हैं। मैंने वन वन टीस्पून सारी चीज़ें ली हैं और हींग ली है वन बाई फोर टी स्पून। अच्छे से मसालों को हम तेल में क्रैकल होने देंगे। जैसे ही ये क्रैकल हो जाएंगे इसमें हम ये मिर्च ऐड कर देंगे। केयरफुली कीजिएगा। मिर्च ऐड करने के बाद आपको हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से टॉस करना है। मसालों के साथ मिर्च को इतना पकाना है कि जो इसकी ऊपर की लेयर सी होगी ना, वो हल्की सी क्रिस्पी हो जाएगी जब आप इसे हाई फ्लेम पर पकाओगे। इससे मिर्च का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जब भी आप मिर्च खाते हो तो आपको इसमें थोड़ा सा कच्चापन लगता है। कवर करेंगे दो मिनट के लिए इसे हम, और दो मिनट बाद जब आप इसे खोलेंगे तो ये तेल में और मसालों के साथ अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाएगी और इसमें मसालों का जो टेस्ट है वो भी आ जाएगा और ऑयल के साथ अच्छे से ये फ्राई हो जाएगी।
जब ये तेल में अच्छे से फ्राई होती है तो आपको देखेंगे इसके ऊपर एक शाइन सी आपको दिखेगी और आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है दोस्तों। रेसिपी अगर अच्छी लग रही हो तो यहाँ पर रुक के वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दही वाला जो पेस्ट था वो हम इस मिर्च में ऐड करेंगे। और जब आप दही वाला पेस्ट इसमें ऐड करें, गैस की फ्लेम को कम कर दें या बंद कर दें। अगर आप हाई फ्लेम पर दही डालते हो तो दही फट जाएगा, रेसिपी आपकी बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। अब इसे अच्छे से पकाना है। जो मसाले हमने डाले हैं इन्हें अच्छे से भूनना होता है, जिससे मसालों का कच्चापन बिल्कुल भी ना रहे। और अब इसकी साइड्स को क्लीन कर लें इस तरह से और भूनते भूनते आप देखेंगे यहाँ पर इसके ऊपर ऑयल सा आने लगेगा। अब इसे कवर करके पाँच मिनट एकदम धीमी आंच पे सिमर करना है, पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। पाँच मिनट बाद जब आप इसे खोलेंगे तो ये मिर्च है, देख सकते हैं बहुत अच्छे से भुन जाएगी और ये बिना पानी के बनाई जाती है। अगर आप पानी डाल देंगे तो आपको वह स्वाद नहीं मिलेगा जो बिना पानी के इसमें आता है। अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे एक से दो मिनट तक और ऊपर से हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया। इसमें और कुछ भी नहीं डालना है। और ये जो हमारी टेस्टी सी मिर्च की सब्ज़ी है, dahi wali mirch, ये बनके तैयार हो चुकी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो मैं इसे सर्व करती हूँ लच्छा पराठा, प्याज का लच्छा और थोड़ा सा खीरा वगैरह सैलेड के साथ। इस तरह पूरी परफेक्ट सी जो आपकी थाली है वो तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, लच्छे पराठे के साथ ये जो सब्जी है बहुत स्वाद लगती है। तो एक बार आप इस तरह की कॉम्बो घर पे बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी बहुत अच्छी है। अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक बार इसे ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। मैं चलती हूँ इसे एंजॉय करने, आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें और ट्राई करें मेरी इस रेसिपी को।